Exercise 6.7 का Question 6 क्या है? For what value of n हमारे पास क्या है, is the geometric mean between A and B. Given क्या है हमारे पास, उसको लिख लेते हैं। ज्योमेट्रिक मीन हमें दिया हुआ है और जनरल फार्मूला जो ज्योमेट्रिक मीन का होता है वो क्या होता है, plus minus under root A B. हमारे पास यहाँ क्या है, पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ज्योमेट्रिक मीन यहाँ पर क्या होगा, पॉजिटिव है तो ये क्या आ जाएगा, सिर्फ स्क्वायर रूट ए बी लेंगे। अब हम क्या करते हैं, दोनों को इक्वेट कर देते हैं, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, क्योंकि दोनों ज्योमेट्रिक मीन के बराबर हैं तो इक्वेट कर सकते हैं हम। यहाँ से हम कुछ सॉल्व कर लेते हैं, इसको मैं लिख सकती हूँ ए वन बाई टू बी की power one by two, right side में ऐसे ही लिख लेती हूँ, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा। हमने क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर ली। अब हम क्या करते हैं, टर्म्स को अलग अलग मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा उसको लिख लेते हैं। इसी तरह क्या आ जाएगा, बी भी साथ मल्टीप्लाई होगा, ये क्या आएगा, नेक्स्ट टर्म आ जाएगी plus a half b half multiply by b n minus one, right side ऐसे ही लिख लेते हैं। अब यहाँ से अगर देखें बेसिस सेम है तो पावर्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, तो क्या आ जाएगा हमारे पास ए यहाँ से n minus one by two यानी minus one plus one by two क्या आ जाएगा, माइनस वन बाई टू, और यहाँ से बी हाफ ऐसे ही रहने देते हैं और ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ए हाफ ऐसे ही रहने देते हैं, और ये पावर्स बेसिस सेम है तो पावर्स क्या हो जाएंगी ऐड, तो यहाँ से क्या आ जाएगा n minus one by two, one by two minus one तो क्या आएगा माइनस वन बाई टू, और राइट साइड को ऐसे ही लिख देते हैं। तो हम क्या करते हैं, लेफ्ट साइड वाली टर्म्स को राइट साइड पे ले जाते हैं तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा उसको लिख लेते हैं a n minus a n minus one by two b half, इसी तरह प्लस बी एन माइनस क्या आ जाएगा हमारे पास a one by two b n minus one by two equal to zero. अब यहाँ से हम कंबाइन कर लेते हैं इनको, क्या है यहाँ से हम कुछ कॉमन ले लेते हैं। अगर मैं a n minus one by two common ले लूँ तो यहाँ क्या आ जाएगा, ए हाफ बचेगा, क्योंकि हम क्या करते हैं कॉमन ले रहे हैं a n minus one by two, तो यानी हम क्या करते हैं ए एन को डिवाइड कर दें a n minus one by two से, तो यहाँ पे हमारे पास क्या बच जाएगा, ए की पावर माइनस हाफ बच जाएगी, और जब उसको ऊपर लिखेंगे तो यहाँ पे ए हाफ बच जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस बी हाफ। यहाँ से आप देख सकते हैं a n minus one by two common निकाल लिया है तो इस टर्म में क्या बच जाएगा, बी की पावर वन बाई टू। इसी तरह यहाँ पे हम कॉमन ले लेते हैं, वो हमारे पास क्या कॉमन आएगा हम ले लेते हैं उसको, यहाँ से माइनस जो है ए माइनस, हम यहाँ से क्या कॉमन ले लेते हैं माइनस बी N minus one by two common ले लें तो हमारे पास क्या बचेगा, ए हाफ माइनस, क्योंकि इसी तरह हम क्या करेंगे बी एन को डिवाइड कर देंगे B n minus one by two से, तो यहाँ से क्या बच जाएगा बी वन बाई टू। तो हमने कॉमन ले लिया। अब हमारे पास क्या है, इसको हम लिख सकते हैं, मज़ीद सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो हमारे पास ये आ जाएगा। अगर हम देखें हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, A n minus one by two minus B की power n minus one by two equal to zero, यहाँ आ जाएगा A one by two equal to B one by two. तो ये तो बराबर नहीं हो सकता क्योंकि हमारे पास ये अलग रियल नंबर्स थे, तो हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा A n minus one by two equal to B n minus one by two. तो हमने ये लिख लिया। अब हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, अगर मैं इसको लिख लूँ A over B n minus one by two equal to one, इस तरह लिख सकते हैं इसको। फिर अगर मज़ीद इसको लिख लें तो ये क्या लिखा जा सकता है, A over B n minus one by two, one को मैं लिख सकती हूँ ए ओवर बी ज़ीरो, क्योंकि बात तो एक ही रहेगी। अगर मैं ए ओवर बी की पावर ज़ीरो लूँ तो वो भी क्या आंसर देगा, वन। ताकि मैंने इसलिए लिखा है ताकि मैं लेफ्ट साइड और राइट साइड की पावर्स को क्या कर सकूं, कंपेयर कर सकूं। तो अब कंपेयर करें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, n minus one by two equal to zero, यहाँ से एन की क्या वैल्यू आ जाएगी, वन बाई टू। तो हमने क्या करना था, हमें दो ज्योमेट्रिक मीन्स गिवन थे, दो नंबर्स गिवन थे, हमने उनका, उनसे क्या करना था, एन फाइंड करना था। होप सो आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा। Thank you.